नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं लेकर आया हूं वो वीडियो है जुनैद अकरम का और इसका टाइटल है मूविंग आउट ऑफ पाकिस्तान। तो ऐसा लग रहा है क्या कि जुनैद अकरम भाई भी लगता है पाकिस्तान छोड़कर जाने वाले हैं क्या? चलिए लेट्स सी कि भाई वीडियो में क्या बता रहे हैं।
हाँ भाई, क्या हाल है भैया? जैसे कि आपने वीडियो का टाइटल देखा, मूविंग आउट ऑफ पाकिस्तान। मैं कहीं नहीं जा रहा भाई, स्टूडियो लगा हुआ है माशाल्लाह। अभी हमने तीन और लोग हायर किए हैं, तकरीबन तीस का स्टाफ हो गया। एजुकेशन चैनल पे जोर से काम जारी है क्योंकि हमें अपने ही बच्चों को पढ़ाना है, तो उस पर मेहनत चल रही है। मैं कहीं नहीं जा रहा। However a lot of Pakistanis are moving out of Pakistan and rightfully so. जिसका जहाँ रिस्क लिखा है, अल्लाह की मर्जी से ही सब जाते हैं ना, इतना तो ईमान है हमारा। आज ही मेरी बेगम भी दिखा रही थी भाई, कोई इन्फ्लुएंसर है जो जिनकी रील थी कि जी खैर खैरियत से ऑस्ट्रेलिया पहुंच गई है। Good for her. अब हो ये रहा है कि बहुत से लोग पाकिस्तान से जा रहे हैं और बहुत से लोगों की ख्वाहिश है कि भाई हमें पाकिस्तान में ही रहना है क्योंकि उनको शायद पसंद है ग्यारहवीं सदी में रहना, but that's their own choice. However a lot of Pakistanis are moving out. और मुझसे अक्सर बच्चे सवाल पूछते हैं कि जी बाहर कैसे जाएं। ये आपका दूसरा सवाल होना चाहिए। पहला सवाल आपका होना चाहिए कि जाना कहाँ है। आपको पता होना चाहिए कि आपके गोल्स क्या हैं। अब मैंने अपने लिमिटेड तजुर्बे के हिसाब से एक ये थ्योरी बनाई है। मैंने दुनिया को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया है और ये ज़रा मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ। पहला हिस्सा है short term gains but long term pain, और दूसरा हिस्सा है short term pain but long term gains. अब मैं आपको पहले एक एक करके समझाता हूँ। पहला हिस्सा जो है शॉर्ट टर्म गेन वाला, वो क्या है जी, आपके अरब ममालिक। पाकिस्तानी पासपोर्ट पे आज भी आपका वीज़ा लग जाता है, लोग वहाँ पहुँच जाते हैं। आप पढ़े लिखे ना भी हो, मजदूर हो, मजदूर की भी नौकरी लग जाती है। वाइट कॉलर भी वहाँ जाते हैं, ब्लू कॉलर भी वहाँ जाते हैं, नौकरी लग जाती है। लोग अपनी फैमिली मूव कर लेते हैं, घर वर ले लेते हैं वगैरह वगैरह। अच्छा, लोगों को इन अरब ममालिक में जाके कोई कल्चर शॉक नहीं होता, राइट। अगर आप मुल्तान से गए तो गर्मी प्रीटी मच सेम ही होती है, दूसरे इलाकों से गए तो ज़रा गर्मी ज़्यादा लगती है। हाउएवर आपको खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं है, हर जगह हलाल मिलता है, अजान की आवाज़ आती है, कल्चर कोई इतना डिफरेंट नहीं है। लगता है कि आप पाकिस्तान में कोई आठ हज़ार साल बाद आ गए हैं, तरक्की वरक्की दिख रही होती है आपको, राइट। तो ये शॉर्ट टर्म इसका गेन है। हाँ, अगर घर में खुदा ना खास्ता कोई इमरजेंसी
ये जो वन लाइनर्स इनके होते हैं ना, वो बड़े चुभने वाले वन लाइनर्स होते हैं। अभी आप सोचिए कि एक लाइन में उन्होंने बता दिया कि पाकिस्तान कहाँ है आज। बोले कि जी उधर जाते हैं तो आपको लगता है कि आठ हज़ार साल आगे के पाकिस्तान में आ गए। आप सोचिए कि अरब देशों से पाकिस्तान कम से कम आठ हज़ार साल पीछे है जुनैद अकरम के मुताबिक। तो अचीवमेंट है भाई ये तो पाकिस्तानियों की।
इमरजेंसी हो गई, डेढ़ दो घंटे की फ्लाइट ली, वापस पाकिस्तान आ गए, कोई बीमारी हो गई, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई मैयत हो गई, तो लोग आराम से वापस आ जाते हैं और रिलेटिवली चीपर प्राइस में। खैर अब तो क्या ही चीप है, डॉलर कहाँ से कहाँ पहुँच गया, अब तो दुबई जाना भी एक लग्जरी में आ गया। हाउएवर आपकी रीच में है, ठीक है, ये हो गया short term gain. But long term pain क्या है? जिस तरह मौत का एक दिन मुतय्यन है, इसी तरह जीसीसी से वापस आने का भी एक दिन मुतय्यन है। एक ना एक दिन आपने वापस आना है, चाहे आप वहां चालीस साल लगाएं, पैंतालीस साल लगाएं, पचास साल लगाएं, आपने एक दिन वापस आना ही है। मैं सिर्फ वहां पांच साल रहा हूं, तो जो यहां से लर्न करके गया और वहां जाके अनलर्न किया, मैं आज तक यहाँ सेटल नहीं हो पा रहा मेंटली। अब मजबूरी है, फिजिकली मैं यहाँ हूँ, मेंटली मैं यहाँ सेटल नहीं हो पा रहा क्योंकि नहीं देखा जाता कचरा, नहीं देखा जाता रॉन्ग वे, समझ रहे हैं। तो जो इंसान 40-50 साल ऐसे माशरे में गुजारा और वापस आए, देखें वो जो पाकिस्तान छोड़ के गए थे 1970 में, 75 में, 80 में, एक बहुत अच्छा पाकिस्तान छोड़ के गए थे। वो जिस जगह गए वो और आगे है, और जब वापस आए ये और पीछे है, तो वो डिप्रेशन में चले जाते हैं, डायबिटीज़ हो जाती है, हार्ट डिजीजेज हो जाती हैं। जो लोग अच्छा वक्त गुजार के आए हैं, लंबा वक्त गुजार के आए हैं जीसीसी में, खुद comment में बता दें, वरना लोग बोलेंगे मैं भड़कियां मार रहा हूँ। आते ही लोग बीमार हो जाते हैं, यहाँ पे सारे बैठे होते हैं चाचे ताए लूटने को, बड़ा जी नोट कमा के आया, गलत जगह इन्वेस्टमेंट कर दी। सीधे साधे लोग होते हैं, वहाँ कानून होता है, कानून को फॉलो करते हैं, सीधी सीधी डील्स होती हैं। यहाँ पे लोगों को चूने लगते हैं और वैसे भी लोग सेट नहीं हो पाते। तो शॉर्ट टर्म गेन क्या था, आराम से पहुँच गए, अच्छी लाइफ हो गई, सब कुछ हो गया, घर वर ले लिया, सब कुछ ठीक है। मगर पेन क्या थी जी, वापस आना ही आना है। अब आते हैं दूसरी स्टेज की तरफ, जो कि है short term pain but long term gain. यानी कि अगर आप किसी तरह पहुंच गए अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, तो इसका शॉर्ट टर्म पेन ये है कि जी वहाँ सेट होना मुश्किल है, कल्चर शॉक है, बिल्कुल ही डिफरेंट कल्चर है, हर बंदा टाइम पे आया है, ये बड़ा मसला है। अरब ममालिक में फिर वही ना इंशाल्लाह माशाल्लाह चलता है, तो जिस तरह यहाँ पे भाई इंशाल्लाह आ रहा हूँ मैं, मुबीन भाई कल आ रहा हूँ मैं इंशाल्लाह, तो वो इंशाल्लाह ही वहाँ भी चलता है। वहाँ पे कल्चर शॉक है, मौसम डिफरेंट है, अगर आप कैलगरी चले गए तो फिर अलग ही मुसीबत है, खाने पीने की दिक्कत है, हर जगह हलाल नहीं मिलता। अब ये कि थोड़ा बहुत हर जगह आपको डोनर वोनर मिल, बंदा रोज़ डोनर नहीं खाता ना यार, समझ रहे मेरी बात, फ़ौरन इतने पैसे नहीं बचते, टैक्स वैक्स लग रहा लग रहा होता है। यहाँ आपको टैक्स फ्री इनकम होती है जीसीसी वगैरह में, मगर वो भी दूसरे तरीकों से टैक्स लिया जाता है, आप बचाते कुछ नहीं हो मिडल ईस्ट में, ये बात याद रखना, ठीक है। उसके साथ क्या होता है भाई, फिर अगर खुदा ना खास्ता घर में कोई इमरजेंसी हो गई, फ़ौरन नहीं आ सकते। अगर आप ऑस्ट्रेलिया में रहते हो, आप चार बार सोचते हो यार तीन हज़ार चार हज़ार डॉलर का टिकट है यार, मैं आऊँ नहीं आऊँ, आऊँ नहीं आऊँ, और अगर निकलूँगा अभी तो मैं छत्तीस घंटे बाद पहुँचूँगा, खुदा ना खास्ता कोई मैयत अटेंड करनी हो, तदफीन हो जाएगी। बहुत से लोग जो है आखिरी दीदार नहीं कर पाते, बहुत कर्ब में रहते हैं, पेन में रहते हैं। साथ ही साथ मुश्किल लाइफ है, ठीक है, सुबह चार बजे उठना है, अगर एज अ स्टूडेंट गए सुबह उठ के अखबार भी डालना है, सख्त मौसम में काम करना है, मतलब जो मेहनत है यहाँ कभी, यहाँ तो उठ के पानी कभी नहीं पिया, और वहाँ जाके आपको क्या कुछ नहीं करना होता, बाथरूम भी साफ कर रहे होते हैं। वहाँ जाके बोलते हैं अच्छा यार हार्पिक भी कोई चीज़ होती है, इसको इस तरह डालते हैं, अच्छा कंफर्टर भी कोई चीज़ होती है, यानी एरियल के साथ ये भी डलेगा, ऐसे कपड़े धुलेंगे, नई नई चीज़ें डिस्कवरीज हो रही होती हैं, राइट। तो वो शॉर्ट टर्म पेन ज़रूर होता है, आपको सेटल होने में टाइम लगता है, घर से बहुत दूर होते हैं, ईद त्यौहार का कुछ पता नहीं होता, बकरा ईद पे भी आप यहाँ तो बकरा ईद में आप निकलें तो माहौल ही अलग होता है, वहाँ तो कुछ पता नहीं चलता। रोज़े में ड्यूटी भी पूरी हो रही है, यहाँ तो आपको फिर एक बजे बैंक बंद, दो बजे बंद, घर चले गए वापस, समझ रहे हैं। तो वो वाले आप।
और सिर्फ यही नहीं होता, रोज़े में यह भी होता है कि अगर कोई कंपनी वाला पूछ दे जो गैर मुस्लिम है, जैसा कि अभी चाइना वाले के साथ हुआ है पाकिस्तान में, कि चाइनीज़ मैनेजर था, चाइनीज़ फैक्ट्री का बंदा था, और ये लोग नमाज के नाम पर जो है वो घंटों गायब रह रहे थे। तो उसने कहा कि भैया ऐसे मत करो, ऐसे तो फैक्ट्री का घाटा बैठ जाएगा, आप लोग आइए काम करिए। और चूंकि फैक्ट्री पाकिस्तान में थी तो उसने बोला कि भाई कंपनी नुकसान होगा। लोगों ने उस पर ब्लास्फेमी का आरोप लगा दिया। और आपको तो पता ही है पाकिस्तान में ब्लास्फेमी लग गई मतलब कि भैया अब वो तो चाइनीज था, इस चक्कर में वो बेचारा लिंचिंग नहीं हुई उसकी, वरना भाई श्रीलंका वाले की हालत हुई होती, लिंच हो गया होता, सड़क पर जिंदा जला दिया जाता और लोग सेल्फी ले रहे थे, आपको याद ही होगा कि उसको सेल्फी ले रहे थे लोग। लेकिन यहाँ पर अच्छा हुआ कि भाई चूंकि चाइनीज़ से मामला था और चाइनीज़ चूंकि एक तरह से अब्बा हुजूर हैं पाकिस्तान के, तो बेचारे को पुलिस पकड़ के ले गई। अब वो बंद है, जेल में बंद है, पता नहीं आगे क्या हुआ उसका कुछ आ नहीं रहा है। लेकिन ये कि हालत बहुत ख़राब है। अगर आप उसको ब्लास्फेमी की सज़ा तो पाकिस्तान में एक ही है, मौत की सज़ा है, तो अगर मौत की सज़ा नहीं मिलती है तो लोग नाराज़ होंगे, और अगर उसे वापस डिपोर्ट कर दिया जाता है चाइना तो भाई आप देखिए क्या होता है। अगर अगर उसको मौत की सज़ा हो जाए तो चाइना नाराज़ होगा। अब देखते हैं क्या होता है उसमें, क्या बीच का रास्ता निकलता है। लेकिन मुझे लगता है कि उसको रखेंगे लंबे टाइम तक, थोड़ा मामला मामला शांत हो जाएगा, धीरे से उसको शिफ्ट कर देंगे, लोगों को पता भी नहीं चलेगा और धीरे से वो चाइना पहुंच जाएगा अपने आप। इधर अपना केस खींचता रहेगा, खींचता रहेगा, खींचता रहेगा, क्या दिक्कत है। तो ये है प्रॉब्लम पाकिस्तान में।
को ब्रेक्स भी नहीं मिलते, मुश्किल लाइफ होती है। लेकिन लॉन्ग टर्म गेन उसका क्या है, आपको पासपोर्ट मिल जाता है अगर आपकी चॉइस है कि जी मैंने वहीं रहना है। फिर आप जो है दूसरी चीज़ें आपकी बच्चों की स्कूलिंग वगैरह हो जाती है, कवर हो जाती है। मैं अमेरिका की बात नहीं कर रहा, मैं दूसरे ममालिक की बात कर रहा हूँ जहाँ पे ये वाली पॉलिसीज़ है। एन एच एस आपको मिल जाता है, आपको मेडिकल मिल जाता है, आपके बच्चे फ्री में पढ़ लेते हैं, ये वाले आपको होते हैं। और ख़ास तौर पर मैं बच्चों को यही कहूँगा, लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी बिल्कुल अमेरिका है। अगर आप उन्नीस बीस साल की उम्र में, इक्कीस साल की उम्र में किसी तरह, अगेन हर कोई नहीं जा सकता भाई, बाप के अकाउंट में बहुत पैसे दिखाओ तो ही आपको वीज़े मिलते हैं वो वाले। तो अगर आप वहाँ पहुँच गए और आपने दस साल लगा दिए, वो ऐसी जगह है। देखिए इमरान खान खुद क्या बोलते थे कि बाहर मुल्कों में सिस्टम ऐसा है कि जो टैलेंटेड आदमी है सिस्टम उसको ऊपर लेकर आता है। यहाँ आप जितना टैलेंट लगा लो, यहाँ यहाँ पे आपको ओवरकम करने के लिए कोई ना कोई रिटायर्ड बंदा बैठा हुआ है या फिर कोई ना कोई किसी का भांजा, किसी का भतीजा, सीट उसकी है, आपके आपका कुछ नहीं। तो सिस्टम यहाँ पे ऐसा डिज़ाइंड है कि आप दीवार से ही लगे रहोगे और एक पर्टिकुलर क्लास है वही यहाँ पे फलती फूलती रहेगी। हाउएवर आप अमेरिका जैसे माशरे में जाते हो या यूरोप में किसी जगह रहते हो, ऑस्ट्रेलिया में जाते हो, वो माशरा ही ऐसा कि अगर आप मेहनती हो और आप टैलेंटेड हो, आप खुद ही ऊपर आते हो। और अनगिनत मिसालें हैं, खुद लड़के कमेंट्स में बताएंगे, ख़वातीन कमेंट्स में बताएंगी, जो जिन्होंने आके बड़ी हार्डशिप्स की, बड़ा मुश्किल से गुजारे, लेकिन वो शुरू के दस साल देने होते हैं, उसके बाद सुकून ही सुकून है। फिर आपके पास एक अच्छा डॉक्यूमेंट है, आपकी इज्जत है। कल को खुदा ना खास्ता आपको यहाँ किसी ने कुछ कर दिया तो वही पूरी स्टेट डिपार्टमेंट उठ के आ जाएगा आपको बचाने के लिए।
या तो आप अपने मुल्क में कोई मुंह नहीं लगाएगा ना आपको, वो आप ओवरसीज़ भी हो गए, आपको ईमेल आ जाएगी कि भाई यहाँ पे सिविल वॉर का ख़तरा है। फॉर एग्जांपल अगर आप अफ्रीका में जा रहे हो, आपको ईमेल गवर्नमेंट पूछती है आपसे कि भाई आप यहाँ आए हो, खैरियत से हो, यहाँ पे ये मसले हैं, ये एम्बेसी का नंबर है, कोई मसला हुआ है, मतलब समझ रहे हैं ना आप, कोई आपकी केयर करने वाला हो। यहाँ तो आप ऑन योर ओन हो, यहाँ पे आप चीज़ें बाय करते हो, सिक्योरिटी बाय करते हो, हेल्थ केयर बाय करते हो। खैर पाकिस्तान का मैं मुवाज़ना नहीं कर रहा। सो पॉइंट मेरा ये था, अब चूज आपने करना है कि देखिए सफरिंग तो इनेविटेबल है, ये बात तो मार्कस ऑरेलियस ने भी कही है और स्टोइक्स ने भी कही है कि भाई सफरिंग तो ज़िंदगी में है ही है। अब वो आपने पहले लेनी है या बाद में लेनी है, ये आपने चूज करना है। You don't get to choose कि पॉइजन लेना है या नहीं लेना। पॉइजन लेना है, लेना कब है ये आपने चूज करना है। तो घर से दूर तो रहना पड़ेगा, अब वो आपने पेन अभी लेना है बाद में लेना है। जीसीसी ममालिक का फिर ये है कि आए दिन, अब देखें वो मोनार्की है ना, वहाँ पे डेमोक्रेसी तो है नहीं, आए दिन रूल चेंज। चले जी अब फैमिली टैक्स है, अब एक फ़ी बंदा चार हज़ार रियाल पूरे साल का, जैसे सऊदी में पिछले कुछ दो तीन सालों पहले लगा ना, हर घर पे बीस हज़ार रियाल की एक एक्स्ट्रा वो आ गई। तो इस किस्म की चीज़ें वहाँ ऐड होती रहती हैं, फिर आप क्वेश्चन नहीं कर सकते उन, उन चीज़ों को, आपको इवेंचुअली महंगा पड़ता है वहाँ रहना। बहुत अच्छा लाइफ स्टाइल है, मैंने खुद वहाँ रहा हूँ और मैं दोबारा चाहूँगा वहाँ रहूँ, लेकिन जहन में नशी ये करना है कि भाई ये परमानेंट नहीं है, ये टेम्परेरी है, ये शॉर्ट टर्म गेन ज़रूर है, ये लॉन्ग टर्म गेम नहीं है। तो आपने जो है ना पहले ये चूज़ करना है कि पॉइजन कौन सा चाहिए, जाना कैसे वो बात की चीज़ है, पहले आप ये चूज़ करें। तो ये मैंने एक छोटी सी खुद ही मेरे जहन में एक चीज़ आई थी, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं, उनको कोई गाइड करने वाला नहीं है, बेचारे खुद ही उठ के चले जाते हैं कहीं ना कहीं, फिर उनको लोग बेवकूफ़ भी बनाते हैं, एजेंट लग जाता है, वो पैसा खाते हैं, फिर कोई वादे करता है आ जाओ मैं नौकरी लगा दूंगा, या कोई कहता है अच्छा यहाँ नहीं आओ तो हालात ख़राब है, खुद वहाँ चालीस साल से रह रहा होगा, बोलेगा नहीं नहीं हालात बहुत ख़राब है। डिस्करेज करने वाले बहुत हैं, रास्ता दिखाने वाले लोग कम हैं। तो मेरी ये बस ये छोटी सी अदना सी कोशिश थी कि मैं आपको एक पर्सपेक्टिव दिखा दूँ कि गेन्स और पेन्स दोनों जगह हैं। कब ले, देखें बुढ़ापे का पेन नहीं बर्दाश्त होता, जवानी में आप गिर जाओ, चोट वोट लग जाए, कोई मसला नहीं, आपकी बॉडी फ़ौरन रिकवर करती है। पचास में गिरोगे ना तो घुटना लेके ही फिर कब्र में जाता है इंसान। तो पेन ज़िंदगी में जो भी लेनी है, चाहे वो दिल का पेन हो, जिस्म का पेन हो, जितनी जल्दी ले सकते हो ले लो, बाद वाले पेन ना वो आपके साथ परमानेंट हो जाते हैं, फिर वो आप सस्टेन नहीं कर पाते। बॉडी है ना, इंसान है, फिर माइंडसेट भी जो है ना आपका ज़रा आपको वीक हो जाता है आपका। तो अल्लाह खैर करे, आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं, जहाँ जाएँ खुश रहे, अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, हक हलाल रोज़ी की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, दुनिया दुनिया पूरी अल्लाह की एक्सप्लोर करें इसको। और मैं बिल्कुल इनकरेज करता हूँ दूसरी जगहों भी जाएं, वहाँ से तालीम लें, वहाँ से सीखें और फिर यहाँ आके लोगों को सिखाएं ताकि लोग लोग भी जो है अपने पैरों पे खड़े हों। तो ये एक छोटी सी कोशिश थी, I hope किसी को मैंने ऑफेंड ना किया हो। comment में अपने अपने तजुर्बात ज़रूर लिखिएगा, वो लोग जो जीसीसी में रहे और वापस आ गए तीस चालीस साल बाद, और वो लोग जो कि ख़ाली हाथ गए लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मेहनत की, लगन की, पाँच दस साल दे दिए अपने आप को और फिर उन्होंने माशाल्लाह फिर एक एम्पायर खड़ी की। अपनी ज़रूर शेयर कीजिएगा। देखें आपके आपकी सोच है, कितने लोग कहाँ कहाँ बैठ के आपकी बातों से इंस्पायर हो सकते हैं। मुझे कहाँ कहाँ से कैसा फीडबैक आया मैं सोच नहीं सकता था। मैंने एक छोटी सी बात कब किस मूड में कह दी थी, अगले ने अपनी लाइफ चेंज कर दी उस हिसाब से। तो बहुत केयरफुली comment कीजिएगा और अपनी स्टोरी ज़रूर शेयर करें ताकि लोगों को भी इंकरेजमेंट मिले। अगर आपका ओपिनियन डिफरेंट है मैं वो भी welcome करता हूँ। मैं चाहता हूँ best of the best version निकले इस वीडियो के ज़रिए, इस कम्युनिकेशन के ज़रिए, ताकि जो साथ हमारे बच्चे बच्चियाँ बैठे हैं, जो पीछे लाइन में लगे हुए हैं, उनके लिए रहनुमाई हो सके। ख्याल रखिएगा, खुदा हाफ़िज़।
दोस्तों वीडियो ख़त्म हो गया और जो बातें इसमें जुनैद अकरम ने बताई हैं वो बहुत हैरान करने वाली हैं। हैरान इसलिए कर रही हैं क्योंकि देखिए अब ये तय हो गया है कि पाकिस्तान में रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है, क्योंकि वहाँ पे आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, रोज़गार नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, सेफ्टी नहीं है, तो बंदा क्या करेगा? पैसे नहीं है, एक्चुअली पैसे नहीं है उनके पास, भीख मांगनी पड़ रही है पूरे देश में, पूरी दुनिया में घूम घूम कर अपने देश के लिए। दूसरी बात जो इन्होंने इंपॉर्टेंट बात कही है कि जी आप सेटल हो जाइए, लॉन्ग टर्म अभी पेन ले लीजिए, लॉन्ग टर्म गेन कर लीजिए। अच्छा, इसमें मेरा थो, थोड़ा सा जो विचार है ना थोड़ा अलग है। सवाल ये है कि चलिए मिडिल ईस्ट में या जो इस्लामिक कंट्रीज़ हैं आप उसमें जा रहे हैं तो चलिए वो ठीक है, लेकिन जो ये इंकरेजमेंट हो रही है कि यूरोप में जाइए, अमेरिका में जाइए, ऑस्ट्रेलिया में जाइए, इसमें क्या हो रहा है? क्या अभी हमने देखा कि फ्रांस में क्या हो रहा है? फ्रांस में जैसे जैसे इस, मुसलमान इमिग्रेंट्स जा रहे हैं वैसे वैसे वहाँ पे प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं, वहाँ पर लगातार लड़ाइयाँ हो रही हैं, झड़पें हो रही हैं, वहाँ पे शरिया लॉ लगाने की बात हो रही है। आप समझिए इस बात को। ठीक ऐसा ही ब्रिटेन में हो रहा है। ब्रिटेन में भी धीरे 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 संख्या बढ़ गई है, इनकी आबादी बढ़ गई है, जो माइग्रेंट्स आए हैं सालों से रह रहे हैं, अब वो चाहते हैं कि जी वो उनके हिसाब से चीजें हों। आगे आने वाले देशों में अमेरिका हो और भी देश हो, जहां जहां जैसे जैसे आबादी बढ़ती जाएगी वहां पर दिक्कतें बढ़ रही हैं। और ये मैं अपने आप नहीं कह रहा हूं, वहां से जो चीजें दिख रही हैं सामने, आंखों के आगे जो दिख रहा है वो साफ साफ दिख रहा है कि प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं इसकी वजह से। दूसरी बात मैं आता हूं कि अगर मान लीजिए कि आपने शायद पोलैंड है ना, पोलैंड जो देश है उसने इलीगल इमिग्रेशन इमिग्रेंट्स पर बिल्कुल रोक लगा दी, अपने बॉर्डर सील कर दिए, बोले कि एक बंदा नहीं चाहिए इधर। तो उसका फायदा क्या हो रहा है? पोलैंड का हाल फ्रांस वाला या फिर आ, आ, ये ब्रिटेन वाला नहीं हो रहा। ग्रीस में ग्रीस में इतनी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है इन्हीं पाकिस्तानी इमिग्रेंट्स की वजह से। पचास हजार से ज्यादा वहां पे या पचास लाख से ज्यादा वहां पे पाकिस्तानी इमिग्रेंट्स पहुंच गए और उन सबको बाहर निकालने की तैयारी है ग्रीस में। ग्रीस में उनको अब पहचान कर उनका ठिकाना निकाला जा रहा है। वो टर्की के रास्ते घुसे वहां पर और टर्की ने घुसवाया वहां पर बॉर्डर से। तो अब जो है ग्रीस में पाकिस्तानियों की बजने वाली है बैंड, क्योंकि वहां पर सबको ढूंढ ढूंढ के ढूंढ ढूंढ के वापस भेजा जाएगा, डिपोर्ट किया जाएगा, बिल्कुल एक गारंटी है मेरी, क्योंकि उनकी वजह से वहां पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हो रही है। वहां पर क्राइम्स बढ़ गया है, वहां पर लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, अपराध बढ़ गए हैं, मर्डर होते हैं, वसूली होती है, किडनैपिंग होती है, और इन सब के पीछे कौन है? पाकिस्तान है।
तो मेरा यह कहना है कि भैया फैसला लेना पड़ेगा इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए। आप लीगल तरीके से आइए, आप लीगल तरीके से आइए, विद पेपर्स आइए, कागज तो दिखाने पड़ेंगे ना बॉस। ऐसा तो नहीं होगा कि कागज भी नहीं दिखाएंगे और जाकर रह भी जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। और मुझे लगता है कि भारत में भी इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। भारत में भी इलीगल जो घुसपैठिए हैं उनको बाहर निकाला जाना चाहिए। आप लीगल तरीके से आइए, आप भारत सरकार के पास एप्लीकेशन दीजिए, अपने कागज जमा कीजिए, अपनी वेयर अबाउट सब, सब कुछ बताइए अपने बारे में। ये जो धीरे से घुसपैठ हो जा रही है, इसीलिए सी ए एन आर सी बहुत जरूरी है। अब लोग इसको गलत ले गए हैं क्योंकि जिनको पता है कि जो घुसा रहे हैं अपने लिए लोगों को बिना कागज के, बिना उसके, उनका फायदा है उसमें। क्राइम करवा लो, टेररिज्म की घटना करवा लो, सब कुछ करवा लो और नाम कहीं आएगा नहीं, इसीलिए वो लोग परेशान हैं। लेकिन मुझे लगता है कि बिल्कुल इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी है कड़े कानून बनाना, जैसा कि शायद पोलैंड ने किया, जहां तक मुझे याद है। आप लोग मुझे comment में बताइएगा कि शायद वो पोलैंड ही है ना, पोलिश, पोलैंड ही है जहां पर ये है। और पोलैंड खुलेआम कहता है, वहां की सरकार खुलेआम कहती है कि हम बिल्कुल नहीं, हम इसके खिलाफ हैं, हम आने ही नहीं देंगे किसी को। बड़ी उसकी आलोचना हुई कि जी नहीं, रिफ्यूजी क्राइसिस चल रहा है और आप ऐसे कैसे ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर मदद नहीं कर सकते, ऐसा नहीं कर सकते, वैसा नहीं कर सकते। लेकिन बिल्कुल उसने अपना स्टैंड कायम रखा और आज इसीलिए वो इस तरह की घटनाओं से बचा हुआ है। तो हमें ये सोचना पड़ेगा, इलीगल इमिग्रेंट्स, मैं बार बार कह रहा हूं, जो अवैध रूप से घुसपैठ करते हैं, जो कागज नहीं दिखाते हैं, जो कागज लेकर नहीं आते हैं, जो अपनी रजिस्ट्री नहीं कराते हैं यहां पर, वो रजिस्टर्ड नहीं होते हैं, इसलिए तो जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।